मतुरा के थाना महावन शेत्र के कारब रिज्वाहा में अग्यात महिला का शब मिलने से संसिनी पैल गई गटना की सूषना पाकर मोके पर पहुंची पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद महिला के शब को बाहर निकाल कर पंच नामा भर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया वही पुलिस मामली की जांच में जुट चुकी है जिले में अग्यात शब मिलने का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा है जानकारी अनुसार बुद्वार को महावन धाना शेत्र के पचावर कारब नहर में 20 वर्षी का अग्यात महिला का शब बहता हुआ मिला नहर में शब बहने की सूशना मिलते ही सैंकडों की संख्या में लोग घटना सल पर पहुँच गए वहीं मामली की जानकारी पुलिस को दी गई घटना की सूशना मिलते ही मोके पर पहुँचे पुलिस ने अग्यात महिला के शब को बहार निकलवाया शव को देखने से ऐसा परतीत हो रहा है कि शव कहीं से बहकर आया है और कई दिन पुराना है महिला ने आतम हत्या की है या इसकी हत्या कर शव को साक्षे मिटाने की साजेश से रजवाह में फैंका है यह तो जांच के बाद ही पता चल पाएगा मामले की जानकारी देते हुए थाना महावन कारेवाहाग प्रभारी राजकुमार ने बताया कि शव तक रिबन 6-7 दिन पुराना परतीत हो रहा है शिनाकत नहीं हो पाई है वहीं फिलहाल मामले की जांच की जारी है मत्रों से समाध आता जाहिद सेयद की रिपोर्ट काफी पर्यास किया गया और पंचानत नामा भरकर पोस्त मार्डम की कारवे की जारी है और आवसक कारवे की जाई उमर लगभग कितनी पर्तित हो रही है इसकी लगभग एसकी बॉसका पर शुछ आई है ठाहरेवसक्ष क्यास पाउफ टाए पिछे से वयकराई हैं और पंजे दिन का सम्रानी लगगे है अफट्व और यह स्वाट्स ऑलाज़ राजगराना और यह और जए क्रीन उस्ष्ट गरिणी लूश्ट अडूश् साथ लिए ये में लौ एंजोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर आड़ सब्सक्राइब करें थान्यवादी